रामटेक लोकसभा चुनाव में कांटे की टक्कर नजर आ रही है। एक और कांग्रेस का दामन छोड़ शिवसेना प्रवेश कर राजू पारवे मैदान में उतरे हैं। साथ ही कांग्रेस से श्याम कुमार बर्वे मैदान में हैं। इस टक्कर में अब किशोर गजभिये भी अपक्ष के रूप में चुनाव लड़ रहे हैं। उनके इसी नामांकन पर हमारी टीम ने किशोर गजभिये से खास बातचीत की है।
रामटेक लोकसभा चुनाव में कांटे की टक्कर नजर आ रही है। रामटेक लोकसभा चुनाव से अपक्ष के रूप में किशोर गजभिये इन्होंने नामांकन भरा है। अभी हमारे साथ किशोर जी गजभिये जान लेते हैं कि उनका मुख्य उद्देश्य क्या है और एजेंडा क्या रहेगा। किशोर जी, सबसे पहला प्रश्न तो है कांग्रेस कांग्रेस छोड़कर वंचित वंचित में जाना, वंचित से भी फॉर्म रिजेक्ट होना और अब अभी अपक्ष के रूप में उम्मीदवारी अर्ज दाखिल करना, क्या मुख्य एजेंडा है आपका?
देखिए, आपने जैसे कहा कि मैंने कांग्रेस छोड़कर वंचित में जाना और वंचित से भी आप निकल के फिर अभी अपक्ष उम्मीदवार नामांकन भरना, ये बात सही नहीं है। मैंने कांग्रेस पार्टी छोड़ी नहीं है। मैं 2019 में लोकसभा का उम्मीदवार था कांग्रेस पार्टी का। 2019 में मैंने लोकसभा की सीट नहीं मांगी थी, जबरदस्ती मुझे सीट दी गई क्योंकि उस समय चुनाव लड़ने को कोई तैयार नहीं था। ऐसी परिस्थिति में मुझे केवल 10 दिन पहले टिकट दिया गया और 10 दिन में हमने जो भी प्रचार हमसे संभव हुआ वो कांग्रेस पार्टी के नेताओं की मदद से हमने वो प्रचार किया और मुझे 4,70,000 वोट मिले। ये होने के बाद मुझे बताया गया है, आ, बताया गया था कांग्रेस पार्टी के हाई कमांड से कि आपको लोकसभा मतदार संघ छोड़ना नहीं है, आपको कंटिन्यूअसली इस लोकसभा मतदार संघ में आपको प्रयासरत रहना है और संपर्क में रहना है। तो मैं corona का एक साल का काल छोड़ के बाकी 4 साल लगातार सतत मैं इस लोकसभा मतदार संघ में घुमा हूं, लोगों के साथ जुड़ा हूं, संपर्क में रहा हूं। यहां तक कि मैंने जिला परिषद के चुनाव में हिस्सा लिया, जिला परिषद जीत के आई वो 27 साल के बाद। हमने पदवीधर मतदार संघ में हिस्सा लिया, पदवीधर मतदार संघ 57 साल के बाद कांग्रेस के पक्ष में आया। हमने शिक्षक मतदार संघ में हिस्सा लिया, वो भी 20 साल के बाद आया। ये अचानक हुआ काम नहीं है। ये हमने जब मैंने कांग्रेस में प्रवेश किया उस समय मेरे पीछे पीछे अंबेडकरी समाज के, दलित समाज के जो लोग कांग्रेस में शामिल हो गए, उन सब लोगों के इकट्ठा मतदान की वजह से ये हुआ है। वरना नेता, नेता लोग तो वही है, परिस्थितियां वही है, कोई खास बदलाव नहीं। फिर तीनों मतदार संघ अचानक कैसे आए? तो इसमें हमारा बड़ा योगदान है। ये हमने कांग्रेस पार्टी को बताया। उसके बावजूद भी जब मैंने एप्लीकेशन किया कांग्रेस पार्टी के सामने कि मैं उम्मीदवारी के रूप में, उम्मीदवार के रूप में आपके सामने अर्जी करता हूं और मेरे, आ, मुझे मुंबई भी बुलाया गया, तो ये सारी बातें हमने उनके सामने रखी। इसके बावजूद भी कांग्रेस पार्टी ने मुझे नंबर 1 का उम्मीदवार नहीं बनाया। मैंने इस पर भी, अ, समाधान व्यक्त किया और ये कहा कि अगर किसी और को मिलता है नामांकन तो मैं उनका प्रचार करूंगा और अगर मुझे मिलता है तो वो मेरा प्रचार करें। ये इस, ये बात साफ है बिल्कुल।
अब क्या हुआ कि कांग्रेस का एक नंबर का जो उम्मीदवार था उनका जाति प्रमाण पत्र खतरे में आ गया और उसके ऊपर शंकाएं उठने लगी। तो हमने जब वृत्त पत्र में पढ़ा और देखा कि ये जो नामांकन पत्र है, ये नामांकन पत्र कांग्रेस पार्टी ने फिर जिस, अ, एक नंबर के उम्मीदवार को नाम निर्देशन पत्र भरने का, अ, मौका दिया, तो इस एक नंबर के उम्मीदवार के जाति प्रमाण पत्र के बारे में अलग-अलग शंकाएं उठने लगी और वृत्त पत्र में जो भी समाचार आए उसको पढ़ने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि उनका नामांकन पत्र रद्द होने वाला है। इस बात को भांप के मैंने कांग्रेस पार्टी के हाईकमांड को यह बताया कि अगर उनका नामांकन पत्र रद्द हो जाता है तो सब्स्टिट्यूट उम्मीदवार यानी पर्यायी उम्मीदवार करके दो नंबर का उम्मीदवार मुझे रखा जाए। कांग्रेस पार्टी ने इसके ऊपर कोई ज़्यादा तवज्जो नहीं दी, कोई ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। हो सकता है, आ, आ, कुछ, आ, मजबूरियां रही होंगी, लेकिन मुझे दो नंबर का भी उम्मीदवार नहीं बनाया गया। इस बात से मैं नाराज हुआ और हमारा तमाम दलित वर्ग, बहुजन वर्ग, आंबेडकरवादी लोग, बौद्ध समाज के लोग, ये सभी लोग नाराज हो गए कि क्या हमारा उम्मीदवार इतना कमजोर है, इतना हल्के दर्जे का है कि उसको दो नंबर का भी उम्मीदवार नहीं बनाया जा सकता। तो कांग्रेस पार्टी के ये निर्णय के बारे में तमाम आंबेडकरी जनता में रोष व्याप्त हुआ और आसपास के जिले में भी, अ, जिले से भी मुझे लोग फोन करके बोलने लगे कि ये आपके साथ अन्याय है और डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर ने हमें कहा है कि अन्याय को सहन नहीं करना है, अन्याय के खिलाफ लड़ना है, संघर्ष करना है। तो हम सब लोगों ने मिलकर संघर्ष करना चाहिए और इसीलिए मैंने ये उम्मीदवारी की है। तो सवाल ये है कि फिर, अ, कांग्रेस का नाम निर्देशन पत्र नहीं मिलने के बाद वंचित बहुजन समाज पार्टी के लोग मेरे पास आए और उन्होंने भी आग्रह किया कि सर आप हमारे पार्टी से लड़िए। मैंने प्रकाश जी आंबेडकर, ये जो उनके अध्यक्ष हैं, उनसे बात की और उन्होंने मुझे कहा कि आप अगर लड़ना चाहे तो आप लड़ सकते हैं। तो मैंने हामी भरी और उन्होंने मुझे नामांकन पत्र भरने के लिए परवानगी दे दी। उसके बाद फिर जो एबी फॉर्म दिया जाता है तो मुझे एबी फॉर्म दिया गया। रात को मेरे घर पहुंचा, दूसरे दिन मैंने फॉर्म भरा घर में और उसके बाद मैं फॉर्म जमा कर दिया। वहां जाने के बाद पता चला कि एक और उम्मीदवार को उन्होंने इसके पहले एबी फॉर्म दिया था। ये बात गलती से हो गई है, एक उम्मीदवार को पहले दिया, मुझे बाद में दिया। कानून के अनुसार ये जो है, नियम के अनुसार पहले जिसका एबी फॉर्म आता है उसका स्वीकृत होता है और दूसरे का नामंजूर होता है। तो मेरा एबी फॉर्म नामंजूर हुआ, इसकी वजह से मुझे अपक्ष करके भरना पड़ा। मैंने वंचित बहुजन आघाड़ी पार्टी ज्वाइन नहीं की थी और ना ही मैंने कांग्रेस पार्टी छोड़ी थी, ये सत्य है। अब यहां तक तो ठीक है कि हमारा मौका एक अच्छा मौका था। सभी लोग बोलते थे कि सर आपने चुनाव लड़ा है, आपको अनुभव है, आप प्रशासकीय अधिकारी है, आप सक्षम है, आप प्रभावी है, तो आपको ही लड़ना चाहिए था, आपको ही, अ, म, नाम निर्देशन पत्र भरने का, उम्मीदवार बनाने का मौका मिलना चाहिए था। वो मौका मुझे कांग्रेस ने नहीं दिया, इस बात का मुझे बहुत दुख है।
वो आपने अभी बताया कि ग्रामीण क्षेत्र में कांग्रेस को मजबूत करने में आपकी बहुत अहम भूमिका है, उसके बावजूद भी आपकी टिकट काट गई, क्या कारण बताया गया है?
कारण कोई नहीं बताया गया, लेकिन रामटेक लोकसभा मतदार संघ की जनता कारण जानती है, इसके पीछे कौन है ये भी जानती है।
अब जैसे जो दो नंबर का उम्मीदवार था, मतलब पर्यायी उम्मीदवार जो था, आप अगर उनकी तुलना मुझसे करेंगे तो आपको पता चलेगा कौन सरस है और कौन नहीं है। मैंने तो पहले नंबर के उम्मीदवार से अपनी तुलना कभी की ही नहीं, करूंगा भी नहीं, लेकिन दो नंबर से जरूर करूंगा, क्योंकि अभी चुनाव लड़ रहे हैं, वो सार्वजनिक जीवन में है, वो सार्वजनिक क्षेत्र में है। कांग्रेस पार्टी ने जगजाहिर रूप से उनको उम्मीदवार बनाया है और मैं भी उम्मीदवार हूं, तो एक उम्मीदवार की तुलना दूसरे उम्मीदवार की से होनी ही चाहिए। मैं करूंगा, लोग भी करेंगे, आपको पता चल जाएगा कि कौन जीत के आने वाला है।
भाऊ, अभी आप जो लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं वहाँ पे आपके ही सहयोगी जो राजू पारवे वो बीजेपी में शिवसेना में शामिल होकर election लड़ रहे हैं। दूसरी बात है कि रश्मि बर्वे जो उनकी नामांकन खारिज होकर उनके पति को दिया गया है, ये दोनों आपके सहयोगी आपके सामने हैं।
नहीं, दोनों सहयोगी साथ में, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। चुनाव के समय ये बातें होती रहती है, लोग एक पक्ष छोड़ के दूसरे पक्ष में जाते हैं और चुनाव लड़ते हैं, तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है, कोई अनहोनी बात नहीं है, ये होते रहता है। हमारा ये कहना है कि कोई भी पार्टी सबसे ताकतवर उम्मीदवार को टिकट देती है, देना चाहती है, देना चाहिए। कांग्रेस ने इस तत्व का पालन नहीं किया, ऐसा मुझे लगता है।
आपको नाराजगी है?
बहुत नाराजी है, बहुत ज्यादा नाराजी।
वो वंचित की ओर से भी लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवार खड़ा किया है, इसका असर दिखेगा?
वं-, वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ से जो उम्मीदवार दिया गया है, तो वो उम्मीदवार हाल ही में वंचित बहुजन आघाड़ी में प्रवेश किया है। वो 22 साल भारतीय जनता पार्टी में थे, तो इसके ऊपर मैं कोई टिप्पणी तो नहीं करूंगा, ये सच्चाई आपके सामने बयान की है। तो वो उम्मीदवार अभी जब प्रचार करेंगे, घूमेंगे लोगों में, उनके प्रति लोगों की क्या भावना है, इसके रिपोर्ट्स आने के बाद ही कुछ कह सकते हैं।
वो अपने ये nagpur शहर का जो अंबाझरी हॉल है उसके लिए एक बड़ा आंदोलन किया था, इसका कुछ फायदा आपको इस चुनाव में दिखेगा?
निश्चित रूप से हमने डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर सांस्कृतिक भवन गिराने के खिलाफ में जो अंबाझरी का आंदोलन हमने लगभग 2 साल चलाया, उस आंदोलन की वजह से पूरा विदर्भ में, पूरे विदर्भ में वो आंदोलन की बात पहुंची, लोगों को समझ में आया कि क्या हो रहा है। काफी लोगों को तो मालूम ही नहीं था कि बाबा साहब अंबेडकर का सांस्कृतिक भवन स्मारक कहाँ था, अंबाझरी गार्डन कहाँ है, nagpur के कुछ लोगों को भी नहीं मालूम था। लेकिन हमने वो इशू लेकर उसकी सफल लड़ाई लड़के हमने सरकार से, महाराष्ट्र सरकार से लिखित रूप में ये पत्र प्राप्त किया कि अब ये डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर सांस्कृतिक भवन सरकारी खर्चे से ही बनेगा और निजी क्षेत्र, निजी एक व्यापारी को, एक गरुड़ा नाम की कंपनी को जो ऑर्डर दिया गया था वो रद्द करने के बारे में कानूनी कार्रवाई करने के बाद हम निर्णय लेंगे। लेकिन उसके बाद तुरंत ये election की हवाएं चलने लगी और पूरा वातावरण जो है वो का, मतलब election के रूप में रंग में रंग गया, इसकी वजह से वो थोड़ा पिछड़ गया। अब लोकसभा चुनाव होने के बाद चाहे हम जीते चाहे हारे, उस आंदोलन को फिर से शुरू करेंगे जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती।
वो।
रामटेक लोकसभा क्षेत्र में आपने गए पाँच छः सालों में काम किया है, चप्पे चप्पे को जानते हो, क्या एजेंडा रहेगा आपका उसका?
मेरा एजेंडा बहुत सिंपल और सामान्य है। मेरा एजेंडा है पिछले दस साल में रामटेक लोकसभा मतदार संघ में विकास का जो अनुशेष है, विकास का जो बैकलॉग है, वो बैकलॉग मैं पांच साल में दूर करूंगा। ये मेरा पहला एजेंडा है। मेरा दूसरा एजेंडा है किसान। किसानों को बीज खरीदी से लेकर तो उनकी उपज का जो मूल्य मिलता है हर स्टेप पर, चाहे बीज खरीदी हो, चाहे फर्टिलाइजर खरीदी हो, चाहे उनका क्रॉप इंश्योरेंस हो या फिर उनका मिनिमम सपोर्ट प्राइस हो, इन सारी चीजों में उनको उनके साथ अन्याय होता है। इसलिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस का कानून बनना चाहिए और कानून के अंतर्गत उनको संरक्षण मिलना चाहिए, इसके लिए मैं काम करूंगा। और किसानों के साथ जो धोखाधड़ी होती है, नकली बी, बीज उनको दिया जाता है, नकली बियाने दिए जाते हैं, तो ये सब धंधे हम बंद करने वाले हैं। मेरा तीसरा एजेंडा रहने वाला है कि रामटेक लोकसभा क्षेत्र में बेरोजगारी प्रचंड प्रमाण में है। तो हमारे यहाँ पर जो हिंगना में जो इंडस्ट्रियल एरिया है और बुटीबोरी में जो इंडस्ट्रियल एरिया है, हिंगना में पचास टक्के इंडस्ट्री बंद पड़ी है, कामगार घर में बैठे हैं, और बुटीबोरी में भी लगभग वही हाल है। तो इन जो इंडस्ट्री बंद पड़ी है उनको सरकार की तरफ से जो भी मदद देनी हो या जो भी छूट देनी हो वो देने का काम हम करेंगे और ये इंडस्ट्री को हम चालू करेंगे और मजदूरों को हम फिर से कामगार दे, नो, नौकरी पे हाजिर कराएंगे। तीस, तीसरा मुद्दा है कि जो बेरोजगारी है वो बेरोजगारी दूर करने के लिए रामटेक मतदार संघ में काफी स्कोप है। हमारे यहाँ वन पर्यटन है, हमारे यहाँ वन पर्यटन है और वन्य प्राणी के लिए पर्यटन है, पेंच प्रोजेक्ट है, गढ़ मंदिर है, बुद्धिस्ट सर्किट है, आप जानते हैं ये सारे जो है ये अपॉर्चुनिटी है पर्यटन को विकसित करने के लिए। आप अगर बुद्धिस्ट सर्किट को डेवलप करेंगे तो आपको थाईलैंड और जापान से आपको पर्यटक मिलेंगे जो आपको फॉरेन करेंसी देंगे। तो ये काम अभी तक हुआ नहीं है। मैं कहता हूं पूरे सम्मान के साथ कि पिछले हमारे लोकसभा सदस्य थे श्री कृपाल तुमाने, इन्होंने पर्यटन विकास पर कोई ध्यान नहीं दिया और ना ही यहां पर रोजगार निर्माण करने के बारे में कोई ध्यान दिया। तो ये एक क्षेत्र है। दूसरी बात जो है, यहाँ पर खनिज काफी है, तो खनिज उत्पादन जो है उस पर आधारित उद्योग यहाँ पर लगने चाहिए, छोटे उद्योग लगने चाहिए। स्टील इंडस्ट्री यहाँ पर आ सकती है, आनी चाहिए। उमरेड में, हमारा उमरेड तालुका जो है वो रामटेक लोकसभा में आता है, उमरेड में निम्स नाम का एक प्रोजेक्ट आया था, तो आ, ये नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रियल जोन, तो वो निम्स का जो प्रोजेक्ट था वो प्रोजेक्ट सरकार ने मंजूर करने के बाद भी पिछड़ गया, पता नहीं किसने उसको रोका, लेकिन वो रुका है, वो रुका हुआ प्रोजेक्ट हम शुरू करेंगे। तो ये रोजगार का मुद्दा है। आखिरी मुद्दा मैं आपको बोलूंगा कि ये जो आरक्षित मतदार संघ है तो इसमें अनुसूचित जाति के लोग हैं, जनजाति के लोग हैं, मुस्लिम समाज के लोग हैं, पिछड़े समाज के लोग हैं, ओबीसी समाज के लोग हैं। इनके शिक्षा के बारे में हम काम करेंगे। आज जिला परिषद की 1100 स्कूल बंद कर रहे हैं इसलिए कि वहां पर पट संख्या में पर्याप्त विद्यार्थी नहीं है। ये गलत बात है। पर्याप्त विद्यार्थी क्यों नहीं है? क्योंकि हर पिता को यह चाहिए कि मेरे बेटे को ऐसा, ऐसी शिक्षा मिले ताकि उसको रोजगार मिलेगा। रोजगार कहाँ मिलेगा? सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में मिलेगा, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में मिलेगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में मिलेगा, कंप्यूटर साइंस में मिलेगा। तो ऐसे विषयों के लिए हमारे विद्यार्थी क्या तैयार हो रहे हैं? नहीं हो रहे। तो आप जिला परिषद के स्कूल का स्टैंडर्ड बढ़ाइए और उनको जैसे दिल्ली में अच्छी स्टैंडर्ड की स्कूल बनाई वैसे स्कूल बनाइए तो हमारे बच्चे वहां से बाहर नहीं जाएंगे। लेकिन केवल दो बच्चे कम है, अठारह है, पट्टा संख्या अठारह है, तो स्कूल बंद करने का और प्राइवेट सेक्टर को जमीन और बिल्डिंग देने का ये षड्यंत्र है। ये षड्यंत्र के खिलाफ हम आवाज उठाएंगे। कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम में टीचर ले रहे हैं वो भी बंद करेंगे। पूरे हंड्रेड परसेंट यानी रेगुलर बेसिस पर टीचर लेना चाहिए, रेगुलर बेसिस पर एम्प्लॉय लेना चाहिए। लाखों, साढ़े आठ लाख का बैकलॉग केंद्र सरकार में है, दो लाख साठ हजार का बैकलॉग महाराष्ट्र सरकार में है। ये बैकलॉग दूर करने के लिए हम कोशिश करेंगे।
वो आपने अभी कहा कि मैंने कांग्रेस भी छोड़ी नहीं है, वंचित भी, वंचित में भी आपने प्रवेश किया नहीं है।
प्रवेश नहीं, नहीं।
आगे जाके किशोर गजभिये अगर ये लोकसभा चुनाव जीतते हैं तो फिर से कांग्रेस को सहयोग करेंगे?
मेरा स्टेटस आज की तारीख में अपक्ष उम्मीदवार का है और चूंकि मैंने कांग्रेस पार्टी छोड़ी नहीं है और मैं अपक्ष उम्मीदवार के रूप में नामांकन भरा और चुनाव लड़ रहा हूं, तो कांग्रेस पार्टी के पास एक पर्याय है ना। कांग्रेस पार्टी मुझे निष्कासित कर सकती है, बरतरफ कर सकती है, निकाल सकती है, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते। उसके लिए मैं तैयार हूं। अब रहा सवाल चुनाव होने के बाद क्या होगा। चुनाव होने के बाद क्या होगा? अगर मैं चुन के आता हूं तो मैं संसद सदस्य रहूंगा, अगर नहीं आता हूं तो नहीं रहूंगा। तो एक सामान्य कार्यकर्ता के रूप में मैं काम करता रहूंगा।
नहीं, सवाल तो वही है कि आप सहयोग करेंगे तो जीत के आने के बाद अगर कांग्रेस की ओर से आपको फोन आते हैं या कुछ संदेश आता है तो आप विलीन हो कांग्रेस में फिर से चले जाएंगे।
जीतने वालों के पीछे बहुत लोग रहते हैं, हारने वालों के पीछे कोई नहीं रहता है। तो इसीलिए वो उस समय निर्णय लिया जाएगा।
तो ये थे लो, लो, रामटेक लोकसभा क्षेत्र के अपक्ष उम्मीदवार किशोर गजभिये जी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, INBCN NEWS, nagpur.